हार्ट है वो। क्रैंक शाफ्ट सेंसर आपका हार्ट, वो जब तक धड़केगा नहीं आपका शरीर नहीं चलेगा। बोलेरो है ये स्टार्ट नहीं हो रही है और ना इसमें check engine दिखा रहा है। इसमें सिर्फ एक कोड आ रहा था, मैं साइड में लगा दूंगा और थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, तो अभी आप देख रहे हैं इसका डीआरवी का कोड आया था, हमने डीआरवी खोल दी है, आवाज़ नहीं आ रही थी। और साफ़ करिए, और साफ। ये देखिए डीआरवी है, इससे जब करंट जाएगा तभी आपके फ्यूल पंप में करंट जाएगा। सो इसको अच्छे से आप पेट्रोल से साफ़ करें, इसमें आवाज़ आनी चाहिए। अभी तक इसमें आवाज़ नहीं आ रही, पता नहीं ये सही भी है कि नहीं। इसको एक बार लगा के देखेंगे। ये देखिए, ये ऐसी आवाज़ आनी चाहिए, फ्री भी नहीं आनी होनी।
अब आई अब सही है।
ऐसे हिलाइए, अगर ऐसे आप हिलाएं आवाज़ आने लगे तो मतलब ये ख़राब है, न ऐसे में नहीं आनी चाहिए।
नहीं आवल ऐसा ऐसा आवल ठीक है।
चलिए लगाइए।
अभी तो नहीं आवल है।
और ये M two D I C R में भी होता है, मेरे यहाँ पे साइड में आपका होता है। चलिए अब लगाते हैं। ये हमने लगा दिया है, अब चेक करते हैं मोटर चलता है कि नहीं, नहीं तो फिर दूसरा लगा के चेक करना पड़ेगा। अब ये हम चाबी ऑन करते हैं। हवा का नहीं हवा, तो ये तो अभी नहीं स्टार्ट हुई। ये गाड़ी स्टार्ट है, इसमें एक्चुअल में कोड कोई नहीं आ रहा था, बट इसका जो क्रैंक सेंसर था वो शॉर्ट था। अभी मैं आपको स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए स्टार्ट हो गया, बैटरी चार्ज हो जाने दीजिए। पुराना वाला सेंसर ये ये देखिए बहुत देर से लगे थे, अब जाके हो गया सही काम। यही फीड पंप को ऑन नहीं कर रहा था।
अभी नया डाला है ये दूसरा सेंसर।
नहीं, ये देखिए इसमें दो आते हैं, एक वो देखिए ये शॉर्ट होता है जो अपनी गाड़ी में लगता है, और एक लंबा आता है जो। तो ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, बहुत दिमाग लगा के किए हैं तब जाके स्टार्ट हुई है। <laughs> बहुत छोटा फॉल्ट था कि ईसीएम जाएगा, जबकि कोड ये नहीं दिखा रही थी क्रैंक सेंसर की। अभी तो स्टार्ट नहीं है, कोई भी कोड नहीं। अभी स्टार्ट करें, दवाई रवनी तो बता दी। ये देखिए इसका पंप वीक है, पंप वीक है इसका पीछे वाला, हाँ बहुत लेट स्टार्ट हो रही है गाड़ी।
हम्म। कौन है? मोटर में?
हाँ, तो देखिए प्रॉपर स्टार्ट है, ठीक। इस गाड़ी में आपने देखा कि क्रैंक सेंसर का प्रॉब्लम होता है। पहले क्रैंक सेंसर समझ लीजिए, उसके बाद हम थोड़ी सी गाड़ी के बारे में बात करें। क्रैंक सेंसर को हेलो सेंसर कहते हैं। हेलो सेंसर, हेलो सेंसर कुछ भी मान सकते हैं आप, कॉन्सेप्ट समझिए। ये एक्चुअल में जहाँ पे भी आपका घूमने वाली चीज़ों को रीडिंग लेगा वहाँ पे ये ज़रूर यूज होता है, या फिर जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड से आपका काम चल जाता है वहाँ पे यूज होता है। ये सस्ते होते हैं इसलिए सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं। मसलन ये कहाँ पे होते हैं, तो ये आपका क्रैंक सेंसर पे होता है, ये आपका केम शॉर्ट सेंसर पे होता है, ये आपका स्पीड सेंसर पे होता है।
और कई जगह पे होता है, मतलब ये मेन है। अब ये काम कैसे करता है ये समझिए। ये जैसा आपको दिखेगा ये गियर है, एक स्पॉकेट में देखते हैं आप चेन रहती है, उसके ऊपर ऐसे छोटे छोटे दांते निकले रहते हैं, तीर्थ रहते हैं। जैसे इसमें देखिए ये हल्के हल्के आपको ये तीर्थ दिख रहे हैं, दिख रहे हैं ना। अब हेलो सेंसर करता क्या है कि उसको मान लीजिए इस टाइप से प्लेस कर दिया गया यहाँ पे, तो ये क्या करता है ऐसे राउंड लेता है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड एक जगह पे बनता है जहाँ पे ही ये उभरा हुआ भाग आता है, जैसे ही वो चला जाता है तो मैग्नेटिक फील्ड हट जाता है। इसी डाटा को रीड करता है आपका ईसीएम। ये हमेशा आपको फ्लाई व्हील के ऊपर लगेगा। फ्लाई व्हील जहाँ से इंजन की मेन क्रैंक शाफ्ट आती है नीचे से, वहाँ पे ये जुड़ा हुआ रहता है, ये ऐसे घूमता रहता है। इसका सिर्फ दो ही काम होता है जो फ्लाई व्हील होता है। एक जो इंजन पावर प्रोड्यूस कर रहा है उसको स्टोर करना, दूसरा ये जो टीथ उसके चारों तरफ निकले रहते हैं ये आपको ईसीएम को सिग्नल देता है कि आपके इंजेक्टर्स किस सिलेंडर पे कब फायर करेंगे। आगे समझेंगे कैसे क्या होता है। पहले की जो डीआई गाड़ी आती थी उनमें पंप की सेटिंग की जाती थी, हर नोज़ल के लिए अलग-अलग पाइपें रहती थी पंप से, तो वो पर्टिकुलर उसी टाइम पे वो प्रेशर देता था, तब वो स्प्रे करते थे। ईसीएम में ये चीज़ अच्छी हो गई है कि आपका हाई प्रेशर पंप जब लगा रहता है तो उसे कभी सोचने की ज़रूरत नहीं होती, वो हमेशा आपका जो प्रेशर है वो बराबर बनाए रहता है। तो इसीलिए डीआरवी वाल्व लगाया जाता है कि जब प्रेशर हाई हो जाए तो उसको वो रिलीज कर दे। अब ये क्या करता है, जब प्रेशर चारों तरफ बना रहता है, इसमें स्पेसिफिक क्या होता है कि इन दोनों किसी में तीथ में या तो गैप हो जाएगा या फिर एक तीथ रहेगा ही नहीं। ईसीएम जब भी वो हल्का सा डाटा चेंज होगा तो उसको रीड करेगा और उसमें टाइमिंग रहती है कि इतने टाइमिंग के बाद ये सिलेंडर ऊपर आएगा तब हमको स्प्रे करना है। इस तरीके से जब ईसीएम को सिग्नल जाता है इस क्रैंक सेंसर के थ्रू, तब वो गाड़ी के इंजेक्टर को स्प्रे करवाता है। कॉमन रेल में हमेशा प्रेशर बना रहता है तो जैसे ही करंट देता है तो वो स्प्रे हो जाता है। वहीं पे जो पहले वाली गाड़ियाँ आती थी उनमें सेटिंग की जाती थी, नहीं थोड़ा ऊपर नीचे हो गया तो दिक्कत आती थी। ईसीएम का यही फ़ायदा है कि ये कभी भी आपके फेल नहीं होते, क्योंकि इनमें टाइमिंग ऊपर नीचे नहीं हो सकती बन अगर कोई अंदर से प्रॉब्लम नहीं हो। क्रैंक शाफ्ट हमने कैसे डिटेक्ट किया, मैं हमेशा कहता हूँ कि लाइव डाटा देखें। उस गाड़ी में check engine नहीं आ रही थी तो हमने लाइव डेटा देखने की कोशिश की, उसमें आरपीएम तो आ रहे थे। अच्छा, ये क्रैंक सेंसर आपका आरपीएम भी बताता है, जैसे ये पर रेवोल्यूशन ये घूम रहा है, जितनी क्रैंक शाफ्ट घूम रही है, इसी रेवोल्यूशन को वो काउंट करता है, तो फिर आपको टेकोमीटर पे वो बताता है कि कितने रेवोल्यूशन से आपका क्रैंक शाफ्ट घूम रहा है, इसी के थ्रू होता है। तो कुछ गाड़ियाँ स्टार्ट होने के बाद आरपीएम बताती, कुछ आप क्रैंक जैसे ही करेंगे वैसे ही बता देती है। जैसे ओल्ड वाली जब स्टार्ट होती है तब आरपीएम बताती है, कुछ गाड़ियाँ तुरंत से बताती हैं। तो जिन गाड़ियों में तुरंत से ही आरपीएम या बताता है उनमें ये फ़ायदा रहता है कि अगर आपका क्रैंक शाफ्ट सेंसर अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो वो आपको टैकोमीटर पे ही मिल जाएगा, आरपीएम मीटर पे ही मिल जाएगा। हमारे साथ ये प्रॉब्लम थी जब हमने लाइव डेटा देखा। लाइव डेटा जब आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे या स्टार्ट कंडीशन में रहते हैं, एक लाइव डेटा होता है, एक सेक्शन होता है स्कैनर का, उसमें क्या कंजप्शन हो रहा है, इंजन का आरपीएम क्या है, वो सारी चीज़ें वो करंट टाइम का लाइव दिखाता रहता है। हमने देखा कि क्रैंक शाफ्ट सेंसर कभी आरपीएम बता रहा है, कभी नहीं बता रहा है, तो फिर हमने उसे चेंज किया। क्रैंक शाफ्ट ही आपकी गाड़ी को फर्स्ट नंबर पे चलाता है। अब तो बहुत सारी गाड़ी आ गई हैं कि और कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, पर अगर इंजन स्टार्ट करना होगा ईसीएम से तो उसके लिए सबसे पहली प्रायोरिटी होती है आपका क्रैंक शाफ्ट। हार्ट है वो क्रैंक शाफ्ट सेंसर, आपका हार्ट, वो जब तक धड़केगा नहीं आपका शरीर नहीं चलेगा। मैक्सिमम गाड़ियों में क्रैंक सेंसर का प्रॉब्लम आता है। अगर आपकी गाड़ी में टेकोमीटर में फ्लक्चुएशन आ रही है, कभी-कभी आपकी जब फिटिंग होती है उसमें भी प्रॉब्लम आ जाती है कि कभी-कभी आपने क्लच फिट कराया, अगर कुछ भी डस्ट हो गया तो भी ये जो सेंसर होता है वो कट जाता है। तो इस तरीके से हमने डिटेक्ट किया। इसीलिए मैं कहता हूँ कि लाइव डेटा देखिए, check engine नहीं आ रही है, कोड नहीं आ रहा है तो कैसे पता चलेगा, इससे पता चलेगा। लाइव डेटा में आपको सारी चीज़ें आपको बताता है वो कि अभी क्या हो रहा है। जैसे हमने तुरंत से पकड़ लिया कि आरपीएम जा तो रहा है पर कभी-कभी काम नहीं कर रहा है, और वो इस कारण से हो रहा था कि प्रॉपर करंट नहीं दे रहा था, तो शॉर्ट नहीं था, मैंने जल्दबाजी में बोला शॉर्ट नहीं था, वो वो रीडिंग सही नहीं बता रहा था, इसलिए गाड़ी वो स्टार्ट नहीं हो रही। जब भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो ये मैकेनिक का जब कुछ नहीं होता ना और सारी चीज़ें सही होती हैं ना, आपको जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं या सेंसर होते हैं उन्हें आपको चेंज करके देखना पड़ता है। करंट से भी पता चल जाता है, पर हमारे सिचुएशन में करंट आ रहा था, चाहे वो क्रैंक शाफ्ट सेंसर से हो चाहे आपके सीएम से हो, दोनों साइड से आ रहा था। तो हमने फिर लाइव डेटा देखा, तब हमें इसे डिटेक्ट किया। आपके लिए क्या नॉलेज है कि आपकी गाड़ी अगर नहीं स्टार्ट हो रही है, सबसे पहले अगर सब कुछ सही है तो क्रैंक शाफ्ट सेंसर ज़रूर देखें। तो इस वीडियो में यहीं तक था, मैं I think आपको समझ में आया होगा। तो इस वीडियो में यहीं तक था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like subscribe जरूर करिएगा। अगर आपको लगता है इसे शेयर करना चाहिए तो ज़रूर शेयर करिए। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। ये चीज़ें आपको जाननी चाहिए।